अच्छा, हमारे पास है chemiosmosis and oxidative phosphorylation. Oxidative phosphorylation हमारे पास क्या है, एटीपी का बनना किसकी मदद से, कि जो आपके पास लाइबरेट होते हैं इलेक्ट्रॉन्स या आपके पास ऑक्सीजन लाइबरेट होती है जो, और वो कन्वर्ट आपके पास ऑक्सीडाइज होने के बाद बना रही कोएंजाइम्स की मदद से एनएडीएच और एफएडीएच2। एनएडीएच और एफएडीएच2 कहाँ पे बन रहे हैं आपके पास, क्रेब्स साइकिल के अंदर। तो रिस्पायरेटरी चेन क्या करती है, इनको यूटिलाइज कर लेती है और इनको यूटिलाइज करके क्या बनाती है, एटीपी। अब ये जो chemiosmosis के अंदर भी जो एटीपी बन रहा है ये with the help of the enzyme होता है जिसे हम कहते हैं एटीपी सिंथेटेज। तो ये आपके पास डायग्राम है, डायग्राम के अंदर आपके पास क्या है, सेल मेम्ब्रेन है। क्या है, ठीक है, सेल में आपको पता है माइटोकॉन्ड्रिया की भी मेम्ब्रेन है, इनर एंड आउटर, उसकी अपनी मेम्ब्रेन है। उन मेम्ब्रेन्स के अंदर हमारे पास आयन चैनल्स होते हैं। क्या होते हैं, आयन चैनल्स होते हैं। ये आउटर मेम्ब्रेन के ऊपर आपके पास एफ वन पार्टिकल्स होते हैं जिन्हें हम कहते हैं नॉब लाइक स्ट्रक्चर्स। इनर मेम्ब्रेन के अंदर आपके पास क्या होता है, ये डिफरेंट आपके पास कंपोनेंट्स होते हैं, डिफरेंट एंजाइम्स प्रेजेंट होते हैं जिन्होंने एटीपी बनाना होता है, जिन्होंने एडीपी को यूज करके एएमपी को यूज करके एटीपी बनाना होता है, जिन्हें हम कहते हैं एटीपी सिंथेटेज। तो ये इनर मेम्ब्रेन के अंदर से ही आपके पास क्या निकलते हैं, एफ वन पार्टिकल। ऊपर जो इसकी स्टॉक होती है हम उसे कहते हैं एफ नॉट चैनल। क्या कहते हैं, एफ नॉट चैनल। ये एफ नॉट चैनल की जो आपके पास एफ वन पार्टिकल की स्टॉक होती है ये नीचे रन करती चली जाती है। इस पे क्या होता है, इस पे आपके पास कन्वर्ट हो रहा होता है एडीपी एटीपी के अंदर। क्यों, एडीपी के अंदर नीचे आपके पास लिखा है phosphate group PO three two negative है जो, ये आपके पास एड अप होता है, जिसे इसे ही हम कहते हैं जो हम पीछे यूज करते हैं पीआई, इनऑर्गेनिक फास्फेट ग्रुप, आपके पास यही है। ये अटैच हो जाता है, अटैच होने के बाद ये क्या होता है, आपके पास एडीपी कन्वर्ट हो जाएगा in the form of ADP. हाँ, एटीपी आपके पास क्या है, पहले दो फास्फेट होते हैं, तीसरा जाने से हमारे पास क्या हो गया, एटीपी बन गए, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। तो ये आपके पास पीछे चैनल्स है मुख्तलिफ। सबसे पहले आपके पास क्या है, एनएडीएच डीहाइड्रोजनेज है, उसके बाद एफएडीएच टू डीहाइड्रोजनेज है आपके पास, उसके बाद आपके पास साइटोक्रोम सी आ गया, साइटोक्रोम सी के बाद आपके पास क्या आ गया, आगे नेक्स्ट आपके पास लास्ट पोर्शन आता है जिसे हम कहते हैं साइटोक्रोम ऑक्सीडेज रिडक्टेज कम्प्लेक्स। यहाँ पे ये जो आपके पास साइटोक्रोम सी कम्प्लेक्स है, इसके बाद आपके पास ये एफ वन पार्टिकल तक ये सारा हमारे पास क्या है, सिक्स, ये आपके पास सिक्स स्टेप है जिसे हम कहते हैं साइटोक्रोम कम्प्लेक्स है। सारे साइटोक्रोम्स ए बी सी सारे यहाँ पे आके एंड हो जाते हैं। इसके बाद हमारे पास ये फाइनली एच पॉजिटिव जो प्रोटॉन्स हैं, ये आप देख सकते हैं आपके पास जो चैनल्स हैं इनके अंदर से मूव कर रहे हैं H positive inside and outside. तो ये जो एटीपी होता है ये इनके अंदर जो आपके पास इलेक्ट्रॉन्स, आधे इलेक्ट्रॉन जो इसके अंदर यूटिलाइज हो जाते हैं, आधे जो है वो लास्ट पे मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन के पास पहुंचते हैं, जिनको हम यूज कर लेते हैं एटीपी बनाने के अंदर।
अच्छा अब ये हमारे पास लोकेटेड होती है in the inner mitochondrial membrane. ये इसके दो पार्ट्स होते हैं, एफ नॉट और एफ वन। एफ नॉट हमारे पास एम्बेडेड होती है मेम्ब्रेन के अंदर, ये क्या होती है, मेम्ब्रेन के इनसाइड होती है, जबकि एफ वन जो है ये मेम्ब्रेन के आउटसाइड निकला होता है, मतलब रेज्ड पार्ट होता है मेम्ब्रेन के बाहर। तो आपके पास जो मेम्ब्रेन है इन्वॉल्व होती है in the movement of protons from inner space to the mitochondrial matrix. कि माइटोकॉन्ड्रियल का मैट्रिक्स है उसका जो लिविंग कंटेंट है जिसके अंदर सारे एंजाइम्स प्रेजेंट है, वहाँ उसके इनसाइड पंप कर देगी किसको, प्रोटॉन्स को। प्रोटॉन्स हमारे पास क्या है बेसिकली एच पॉजिटिव, क्या है, एच पॉजिटिव, और उसके साथ साथ हमारे पास क्या निकलते हैं, इलेक्ट्रॉन्स। ये देखो नीचे हमारे पास एच पॉजिटिव प्लस क्या है, दो दो एच पॉजिटिव निकलेंगे, एक एनएडीएच से एक एफएडीएच से, और एक एक हमारे पास क्या निकलेगा, इलेक्ट्रॉन प्लस हमारे पास हाफ ऑक्सीजन मिलेगी, तो हमारे पास क्या बन जाएगा, वाटर। क्या बन जाएगा, वाटर। मल्टीप्लाई बाय टू का मतलब है कितने बनेंगे, दो बनेंगे, ठीक है, एक एफएडीएच का बनेगा और एक एनएडीएच का बनेगा। तो हमारे पास क्या होता है नेक्स्ट, हमारे पास ये होता है कि एफ वन आपके पास जो एलिमेंट्री पार्टिकल होता है या हेड लाइक पार्टिकल होता है, ये सरफेस के बाहर निकला होता है। इसका काम ये होता है कि ये सेंसिस करता है एटीपी की एडीपी से। यहीं पे आपके पास प्रेजेंट होता है एटीपी सिंथेज कम्प्लेक्स एंजाइम। ये एक्टिव हो जाता है और ये क्या करता है, एडीपी को एडीपी के साथ ज्वाइन करेगा फास्फेट, इनऑर्गेनिक फास्फेट को, और कन्वर्ट कर देगा एडीपी को एटीपी के अंदर। तो हमारी बॉडी के अंदर जितने भी ये एडीपी और एएमपी होते हैं, ये सारे के सारे हर सेल के अपने अपने माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर इस तरह पंप होते हैं। शुरू शुरू में कहाँ पे जाएंगे, एनएडीएच और एफएडीएच टू के साथ, वहां पे एंजाइम रिएक्ट करेंगे, इनके अंदर से इलेक्ट्रॉन्स निकालेंगे और लास्ट पे कन्वर्ट कर देंगे मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन के साथ मिला के इनको एटीपी के अंदर। तो ये जो आपके पास फ्लो है ना प्रोटॉन का एफ नोट चैनल से एफ वन पार्टिकल की तरफ, इसी दौरान आपके पास एटीपी सिंथेज काम करता है और एटीपी बनाता है। अब जो प्रोटॉन ग्रेडियंट है, ग्रेडियंट हमारे पास क्या होती है, डिफरेंट कंसंट्रेशन है ना, मतलब कि सेल के बाहर प्रोटॉन की कंसंट्रेशन और है, सेल के अंदर और है। अब ये हाई या लो के डिफरेंस को हम क्या कहते हैं, ग्रेडियंट। इसकी कंसंट्रेशन की डिफरेंस को हम कहते हैं ग्रेडियंट, जिसे हम कहते हैं पोटेंशियल डिफरेंस भी कह सकते हैं कि चार्जेस के डिफरेंस की वजह से, प्रोटॉन्स के डिफरेंट की वजह डिफरेंस की वजह से जो कंसंट्रेशन डिस्टर्ब होती है हम उसे कहते हैं ग्रेडियंट। तो एडीपी क्या हुआ हमारे पास, ये हाई एनर्जी बॉन्ड लेता है और हमारे पास क्या बन जाता है, एटीपी। तो एटीपी आगे क्या करता है हमारे पास, ऑक्सीडेशन करता है। हमारे पास एक एनएडीएच टू के हमारे पास कितने बनाते हैं, एक एनएडीएच टू कितने बनाता है, तीन एटीपी, और एक एफएडीएच टू बनाता है हमारे पास दो एटीपी। अब जो थ्योरी है ना एटीपी की प्रोडक्शन की, हम इसे क्या कहते हैं, chemiosmosis. ठीक है, बिल्कुल।